हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभास और स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार रॉक्स पे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सोलर पावर प्लांट के बारे में, जिसके बारे में बारे में रेलवे ने जो घोषणा की है वो रेल बजट में की है। हम जानेंगे कि यह कहाँ कहाँ लगने वाले हैं बिहार के रेलवे स्टेशनों पे, जो अभी प्रारंभिक जानकारी आई है। हम उसके बाद देखेंगे कि इसका रेलवे क्या उपयोग करेगा और इसके उपयोग करने से रेलवे को क्या फ़ायदा होने वाला है। हम सारी बातें डिटेल्स के साथ करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह है, यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट देकर बताए, जिससे अपने आने वाली वीडियो को इंप्रूव कर सके। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, जब एक फरवरी 2020 को रेल बजट प्रस्तुत हुआ तो उसमें रेल रेल मंत्री जी ने कहा था कि भारतीय रेलवे अपनी खाली ज़मीन पे सोलर पावर प्लांट लगाएगा। और इसके बाद जब उन्होंने यह घोषणा की तो भारतीय रेलवे के एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो सकते में आया और उसने अपने तमाम रेल मंडलों को यह नोटिस दिया कि वह अपने अपने मंडल के खाली रेलवे स्टेशन की ज़मीन की का ब्यौरा दे जहां पे सोलर पावर प्लांट लगाया जा सकता है। तो दोस्तों, बिहार के कुछ मंडलों ने इसकी जानकारी दी, तो वो मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन से मंडल पे ने कौन-कौन सी ज़मीन की जानकारी दी है। दोस्तों, मधेपुर ज़िला में मुरलीगंज के मुरलीगंज में जगह दिखाई गई है रेलवे को, जहां पे सोलर पावर प्लांट लगाया जा, जा सकता है। इसके अलावा समस्तीपुर मंडल के नरकटियागंज, बगहा और खजौली में रेलवे की ज़मीन पर सोलर प्लांट लगाने की योजना बनाई गई है। दोस्तों, ये खजौली कहाँ है? खजौली Jaynagar_Railway_Station के पास है, जो जयनगर और Madhubani रेलवे स्टेशन के बीच में पड़ता है। तो दोस्तों, इसके इसके बारे में जो एक पत्र है समस्तीपुर मंडल से भारतीय रेलवे के बोर्ड को भेज दिया गया है। उसके बाद भारतीय रेलवे के बोर्ड से स्वीकृति मिलने के बाद ही यहाँ पे सोलर प्लांट पावर प्लांट लगाया जा सकेगा। दोस्तों, इसके लिए जो टोटल खाली ज़मीन की रिक्वायरमेंट है वह 20 एकड़ है, यानी कम से कम 20 एकड़ ज़मीन होनी चाहिए जिस पर सोलर पावर प्लांट लगाया जा सके, क्योंकि किसी भी छोटी सी ज़मीन के टुकड़े पर, पर सोलर प्लांट पावर लगा के कुछ ज़्यादा फ़ायदा होने वाला नहीं है। दो, दोस्तों, कई ऐसे स्टेशनों को भी चिन्हित किया गया है जहां पे खाली ज़मीन तो नहीं है रेलवे के पास, लेकिन उनके रे, रे, रेलवे स्टेशनों की छतों पे इसे लगाया जा सकता है। इसमें सहरसा रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है और बरौनी रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है, जहां पे रेलवे के पास खाली ज़मीन नहीं है, लेकिन इनकी स्टेशन की छतों पे इसे लगाया जाएगा। और दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि इसे लगाने से रेलवे को फ़ायदा क्या होने वाला है। दोस्तों, इसे लगाने से रेलवे को सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि रेलवे जो बिजली के लिए पेमेंट करता है, वह जो पेमेंट करता है राज्य सरकारों को, केंद्र सरकार को बिजली के लिए, वह इससे बच पाएगा, उससे अब इसके लिए पेमेंट नहीं करनी होगी। और भी कई सारे फ़ायदे हैं जो रेलवे को इन सोलर पावर प्लांटों से मिलने वाले हैं। इससे दे, देश को भी फ़ायदा होने वाला है, देश को कोयले इत्यादि जो अनवीकरणीय संसाधन है बिजली के, उनसे बचत मिलने वाली है। और दोस्तों और भी कई फ़ायदे हैं। दोस्तों अब इसका उपयोग क्या रेलवे करने वाला है? दोस्तों इसका उपयोग रेलवे ट्रेनों को चलाने से कि इलेक्ट्रिक ट्रेनें जो है उन्हें चलाने में भी करेगा और रेलवे कॉलोनियों जो है उनमें बिजली सप्लाई इससे होगी, रेलवे स्टेशनों पर बिजली सप्लाई इससे होगी और भी कई सारे फ़ायदे इनसे इससे रेलवे को होने वाले हैं। दोस्तों यही कुछ जानकारियाँ थी, मुझे आशा है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। मैंने इसमें पूरे बिहार की तो जानकारी मैं नहीं दे पाया, लेकिन मेरे पास जितने भी सूत्रों से जानकारी अवेलेबल थी मैंने आपको बताई। यदि आपको सारी बातें समझ में आ गई तो वीडियो को लाइक करें और आप भी बताएं कि कौन कौन से स्टेशन पर सोलर पावर प्लांट लगने चाहिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।